Haryana में चुनावी सरगर्मी बढ़ती जा रही है। विधानसभा चुनाव के नामांकन की प्रक्रिया खत्म होने के साथ ही अब आगामी चुनाव की तस्वीर साफ हो चुकी है। सत्ताधारी भाजपा ने सभी 90 सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस ने नवासी सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं। अगर बात करें भिवानी सीट की तो वो माकपा के लिए छोड़ी गई है। आम आदमी पार्टी ने भी हर विधानसभा क्षेत्र में अपने चेहरे घोषित किए हैं। इसके अलावा दुष्यंत चौटाला की जननायक जनता पार्टी यानी कि जेजेपी ने विधायक चंद्रशेखर आजाद की आजाद समाज पार्टी के साथ गठबंधन कर मैदान में उतरी है। ओम प्रकाश चौटाला की इंडियन नेशनल लोक दल ने बहुजन समाज पार्टी और गोपाल कांडा की Haryana लोकहित पार्टी के साथ गठबंधन के तहत उम्मीदवार उतारे हैं। इस बीच कुछ सीटें ऐसी भी हैं जहां निर्दलीय उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं। यह कोई पहली बार नहीं है। Haryana की राजनीति में निर्दलीय चुनाव लड़ने और जीतने वालों का दिलचस्प इतिहास रहा है। आइए जानते हैं कि बीते पाँच साल विधानसभा चुनावों में निर्दलीय उम्मीदवारों का प्रदर्शन कैसा रहा है। इन चुनावों में कितनी निर्दलीय चुनाव जीतकर विधायक बने हैं। साल 2000 में Haryana में नौवीं विधानसभा चुनाव कराई गई थी, जिसमें 519 निर्दलीय उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरे थे, जिनमें सिर्फ 11 उम्मीदवारों को जीत मिली थी और सभी चार सौ तिरासी निर्दलीय प्रत्याशी अपनी जमानत भी नहीं बचा पाए थे। निर्दलीय जीत हासिल करने वालों में अनिल विज अंबाला कैंट सीट से, भीमसेन इंद्री से, जयप्रकाश करनाल से, तेजवीर पुंडरी से, दरियाब सिंह झज्जर से, देवराज दीवान सोनीपत से, राजेंद्र सिंह बिस्ला बल्लभगढ़ से, उदय भान हसनपुर से, गोपी चंद्र गुड़गांव से, राम भगत नारनौंद से और मूलाराम नारनौल सीट से जीत हासिल की थी। इस चुनाव में सबसे बड़े दल इंडियन नेशनल लोक दल को सैतालीस सीटों पर जीत मिली थी। इस चुनाव के बाद इनेलो के ओम प्रकाश चौटाला राज्य के मुख्यमंत्री बने थे। अब बात करते हैं साल 2005 के चुनाव की। साल 2005 के चुनाव में निर्दलीय विधायकों की संख्या घट गई। दसवीं विधानसभा चुनाव में निर्दलीय उम्मीदवार और निर्दलीय विधायक दोनों की संख्या में कमी आई। 2005 में हुए चुनाव में 4042 निर्दलीय उम्मीदवारों ने अपनी किस्मत आजमाई थी, जिसमें से 10 को ही जीत हासिल हुई थी। वहीं 411 निर्दलीय उम्मीदवार ऐसे भी रहे थे जो अपनी जमानत तक नहीं बचा पाए थे। अब बात करते हैं साल 2009 के विधानसभा की। साल 2009 में हुए 11वीं विधानसभा चुनाव में निर्दलीय चुनाव लड़ने वालों की संख्या तो बढ़ी, लेकिन निर्दलीय विधायकों की संख्या घट गई। इस साल कुल 513 प्रत्याशी बतौर निर्दलीय उतरे थे, जिसमें से सात विधायक बनकर विधानसभा पहुँचे और चार सौ तिरानवे निर्दलीय विधायकों ने अपनी जमानत जब्त करवा ली थी। साल 2014 में फिर से निर्दलीय विधायकों की संख्या घट गई। इस साल बारहवीं विधानसभा के चुनाव कराए गए थे। इस चुनाव में भी निर्दलीय चुनाव लड़ने वालों की संख्या बढ़ी थी, लेकिन निर्दलीय विधायकों की संख्या में कमी आई थी। साल 2014 में 603 निर्दलीय प्रत्याशियों में से महज पाँच ही विधायक बन पाए थे और बाकी पाँच सौ सतासी उम्मीदवारों ने अपनी जमानत जब्त करवा ली थी। जिन निर्दलीय प्रत्याशियों को सफलता मिली, उनमें से जयप्रकाश कलायत से, दिनेश कौशिक पुंडरी से, रविंदर मछरौली समालखा से, जसवीर देसवाल सफीदों से और रहीश खान पुन्हाना से शामिल थे। अब बात करते हैं साल 2019 की। इस साल तेरहवीं विधानसभा चुनाव करवाई गई थी, जिसमें एक हजार एक सौ उनहत्तर उम्मीदवार मैदान में उतरे थे, जिनमें से 377 निर्दलीय थे। सभी 377 निर्दलीय उम्मीदवारों से तीन सौ अट्ठावन की जमानत जब्त हो गई थी। नब्बे सदस्यीय विधानसभा चुनाव में भाजपा को सबसे ज्यादा सीटें मिली थी और कांग्रेस 31 सीटें जीतकर मुख्य विपक्षी पार्टी बनी थी। वहीं जेजेपी 10 सीटें जीतने में सफल रही थी। इसके अलावा सात निर्दलीय की जीत हुई थी। इंडियन नेशनल लोकल दल और Haryana लोकहित पार्टी को एक एक सीट पर जीत हासिल हुई थी। चुनाव जीतने वाले सात निर्दलीय में पुंडरी से रणधीर गोलेन, महम से बलराम कुंडू, रानिया से रणजीत सिंह, बादशाहपुर से राकेश दौलताबाद, दादरी से सोमवीर संगवान, नीलोखेड़ी से धर्मपाल गुंदर और पृथला से नयन पाल रावत शामिल थे। निर्दलीय विधायकों में से कई विधायकों ने समय समय पर भाजपा को समर्थन दिया। पिछली बार के जीते कुछ निर्दलीय विधायकों को इस बार भाजपा और कांग्रेस से भी टिकट मिले हैं। इस बार Haryana की 90 विधानसभा सीटों के लिए एक चरण में मतदान होगा। चुनाव के लिए अधिसूचना 5 सितंबर को जारी की गई है। नामांकन की आखिरी तारीख 12 सितंबर तक थी। वहीं उम्मीदवारी वापस लेने की अंतिम तिथि 16 सितंबर तक थी। इस बार मतदान 5 अक्टूबर को होगा और नतीजे 8 अक्टूबर को घोषित किए जाएँगे। न्यूज डेस्क NBharat, धन्यवाद।